हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sourabh Talks में स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बच्चे JAC Board में इस बार मैट्रिक और इंटरमीडिएट के एग्जामिनेशन देने वाले तो उन सभी बच्चों के लिए बहुत बड़े अपडेट आई एग्जाम सेंटर से संबंधित कि आपका जो एग्जाम सेंटर है वो चेंज हो सकता है। तो क्या है वो न्यूज़, चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए, ये सबसे पहले आज सभी आप बच्चों के लिए जानकारी आई हुई है कि झारखंड में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के परीक्षार्थी अपने ही क्षेत्र में परीक्षा दे सकें, ठीक है, अपने ही इलाके में परीक्षा दे सकें। जिस स्कूल कॉलेजों से छात्र छात्राओं ने परीक्षा के लिए आवेदन किया है उससे नज़दीक के परीक्षा केंद्र में उनका सेंटर बनाया गया है। झारखंड एमपी काउंसिल ने परीक्षा केंद्रों की औपचारिक घोषणा नहीं की है, लेकिन चौदह सौ से अधिक ज़्यादा परीक्षा केंद्र बनाए जाने की बात सामने आ रही। कोरोना संक्रमण की वजह से परीक्षा केंद्रों की बढ़ोतरी की गई है। दो हज़ार इक्कीस में भी परीक्षा केंद्र बढ़ाए गए थे, लेकिन परीक्षा संचालन नहीं हो सका था। दो हज़ार बीस तक जो परीक्षाएं होती थी उनमें संबंधित जिला मुख्यालय, अनुमंडल मुख्यालय और कुछ प्रखंडों मुख्यालयों में केंद्र बनाए जाते थे, ठीक है। इस बार अधिकांश परीक्षा केंद्र प्रखंड स्तर पर ही बनाए गए हैं। परीक्षार्थी जिस स्कूल या कॉलेज से है वहाँ नज़दीक के परीक्षा केंद्र में उनका सेंटर दिया गया। छात्र छात्राएं परीक्षा के बाद अपना घर लौट सकते हैं। पूर्व में जिला अनुमंडल मुख्यालय से केंद्र बनाए जाने और लगातार परीक्षा होने से उन्हें रह, रहने खाने पीने का अलग से व्यवस्था करनी पड़ती थी। तो देखिए, इस ऐसा कहना है JAC Board के अनुसार। लेकिन आप सभी बच्चे जो भी JAC Board में मैट्रिक और इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन दे रहे हैं, ठीक है, मैट्रिक के छात्रों को तो कोई दिक्कत नहीं, उनका सामने ही पड़ा। लेकिन जो इस वर्ष इंटरमीडिएट के छात्र छात्राएं हैं तो उनको मालूम होगा कि उनके क्षेत्र में जरूर पड़ा है, लेकिन आसपास नहीं पड़ा है। कम से कम पंद्रह किलोमीटर सत्रह किलोमीटर के रेंज के दूरी पे दिया गया है उनको एग्जाम सेंटर। तो ये सामने कहा जाता है, ऐसा कौन सा सेंटर सामने होता है? मुझे तो ये समझ नहीं आता झारखंड बोर्ड के द्वारा। सेंटर सामने मतलब होता है कि आप कम से कम दो या तीन किलोमीटर के रेंज पे दीजिए, जिससे बच्चों का आमने जाने में कोई दिक्कत ना हो। लेकिन यहाँ पर मैट्रिक इंटरमीडिएट का जो भी बच्चे अगर इस वीडियो देख रहे हैं तो उनको तो मालूम ही होगा कि उनका सेंटर कितना दूरी पर दिया गया। किसी बच्चे का तो कम से कम दस से पंद्रह किलो ज़्यादा और ज़्यादा किलोमीटर का रेडियस पे दिया गया उनको सेंटर। तो ये हमारा JAC Board के बारे में कहना है। बाकी आप सभी बच्चे होशियार हैं, एग्जाम सेंटर मिल चुका है। अब देखिए वो बदलाव तो होने से रहा, ठीक है, औपचारिक रूप से घोषणा नहीं की गई, लेकिन आपका एग्जाम सेंटर, आपका जो आपके जो एडमिट कार्ड में दिया हुआ वही एग्जाम देखिए वही उसी वहीं पर जाकर आपको एग्जाम देना पड़ेगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आप इसके लिए चिंतित न करें। बाकी रहा देखिए लिखा हुआ एडमिट कार्ड का वितरण हो रहा है, वितरण जो एडमिट कार्ड का देखिए आपका वितरण ऑनलाइन भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ऑफलाइन। लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, अपने कॉलेज से क्या करना पड़ेगा, जाके लेना पड़ेगा। और स्कूल वाले जो विद्यार्थी यानी मैट्रिक में जो विद्यार्थी मैट्रिक में है तो उनको क्या करना पड़ेगा, स्कूल से जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड मतलब क्या, उनको अपने स्कूल से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये थी आप सभी बच्चों के लिए जानकारी। जो भी बच्चे JAC Board में हैं तो वो अपना अपना जहाँ जहाँ सेंटर पड़ा है अपना सेंटर पहले पता कर रख लीजिएगा कितना दूर है, कहाँ है, नहीं तो वरना फिर लास्ट टाइम आप जिस दिन जाइएगा फिर आपको खोजने में दिक्कत होगी। तो पहला दिन आपका एग्जामिनेशन का, क्योंकि आप पढ़ने का भी टेंशन रहेगा, प्लस आपको एग्जाम सेंटर खोजने में दिक्कत लग जाए, इसलिए पहले पता कर लीजिएगा ताकि कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। तो आप सभी बच्चे जो भी इस बार मैट्रिक और इंटरमीडिएट के एग्जामिनेशन दे रहे हैं, आप सभी बच्चे आराम से अपना तैयारी करें। जब तक अब एग्जाम का डेट अभी आया हुआ है, बहुत समय है, तब तक आप लोग अपना फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो बाय।